हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं CA Ruchi Goyal. I am sure आप सब लोग बहुत इंतज़ार कर रहे हैं ड्यू डेट एक्सटेंशन पे किसी इन्फॉर्मेशन का, तो उसी लिए मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इमीडिएट बेसिस पे जैसे ही इन्फॉर्मेशन हमारे पास आती है हम हाथों हाथ आपके साथ शेयर कर रहे हैं, सो that आप लोग थोड़ा सा रिलीफ फील करें, आपको थोड़ा सा सपोर्ट मिले। तो ये मैं अपडेट शेयर कर रही हूँ of Karnataka state chartered accountants association के एक रिप्रेजेंटेशन का। तो अगेन एक बहुत बड़ा रिप्रेजेंटेशन दिया जा रहा है गवर्नमेंट को, जिसमें रिक्वेस्ट की जा रही है ड्यू डेट एक्सटेंशन की। तो आइए चलिए देखते हैं क्या है ये रिप्रेजेंटेशन। हमारे फाइनेंस मिनिस्टर को रिप्रेजेंटेशन दिया गया है कि हमें रिलीफ दिया जाए लेट फीस से for delayed filing of GST statements returns from August 2020। जैसे कि पहले हमें रिलीफ दिया गया था अगस्त 2020 तक की GST 3B को ड्यू अगर आप लेट फाइल करते हो तो भी हमें एक्सटेंशन दिया गया था, लेट फी वेवर ऑफ दिया गया था। सिमिलर request दोबारा से लगाई जा रही है क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो अभी भी लेट अपनी रिटर्न फाइल नहीं कर पा रहे हैं, फुल कैपेसिटी पे काम नहीं कर रहे हैं, अभी भी बहुत सारे खर्चे हैं कंपनीज के, एसएससीज के, जिसे वो ऑलरेडी मीट नहीं कर पा रहे हैं, तो लेट फी को मीट करना तो बहुत ही मुश्किल है। तो इसीलिए दोबारा से request लगाई गई है कि फर्दर एक्सटेंशन दिया जाए, फर्दर हमें waive off दिया जाए लेट फी का from the returns for the period August 2020 onwards. तो आइए पढ़ते हैं क्या है ये रिप्रेजेंटेशन। तो ये रिप्रेजेंटेशन है Karnataka state chartered accountant association का, जिसमें उन्होंने साफ साफ बोला है कि सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स और बिजनेस कम्युनिटी की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए आपका सपोर्ट की रिक्वायरमेंट है। और साथ ही वो बोलते हैं हम जो लेट फी है सेक्शन 47 की CGST, जो कि लेट फी होता है लेट फाइलिंग का अपनी रिटर्न्स का, तो वो है 100 पर डे और उस पर आपकी मैक्सिमम जो जाती है वो जाती है 5000 तक, मतलब 5000 CGST और 5000 SGST, मतलब टोटल 10,000 तक की लेट फी हो जाती है। कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन को देखते हुए कई नोटिफिकेशन आई जिन्होंने लेट फी वेवर ऑफ दिया अगस्त 2020 तक की रिटर्न्स पे। सिमिलर request अब लगाई जा रही है कि अब दोबारा से लेट फी वेवर ऑफ दिया जाए आगे की रिटर्न्स के लिए भी। तो वो बता रहे हैं एक बार और कि कैप्ड लेट फी जो थी वो मई टू 2020 टू जुलाई 2020 ऐसी रखी गई थी कि अगर आप नील रिटर्न नहीं है तो आपकी मैक्सिमम लेट फी 250 हो जाएगी ईच CGST और SGST में, और अगर आपकी नील रिटर्न है तो बिल्कुल waive off हो गई थी आपकी लेट फी। तो उन्होंने ये कहा कि ये जो waive off मिला था ये मई टू जुलाई 2020 के पीरियड के लिए मिला था। Earlier similar waiver was made applicable for the period twenty February 2020 to July 2020, subject to deadline specified in notification 52 by 2020। तो ये नोटिफिकेशन हमने ऑलरेडी बनाई थी, इस पे वीडियो बनाया था, आपको अगर इसको फिर से रेफर करना है तो आई बटन पे जाके आप इसको दोबारा से रेफर कर सकते हैं। जब मैं आपको एक बार क्रक्स दे देती हूँ कि पहले हमें रिलीफ मिला था जुलाई 2020 तक का कि अगर आपकी लेट फी बनती है तो आपकी मैक्सिमम कैपिंग कर दी गई थी, जिनकी बिल्कुल नहीं बनती, नील रिटर्न थी, उनको बिल्कुल waive off कर दी गई थी। सिमिलर request अब लगाई जा रही है लेट फी waive off पे कि आप आगे की पीरियड की भी लेट फी waive off कर दी जाए।
इसमें इन्होंने जो जस्टिफिकेशन दिया है वो यही दिया है कि क्योंकि अभी भी लोगों ने काम स्टार्ट नहीं किया या कर लिया है तो अभी भी खर्चे उठाना बहुत मुश्किल है, स्ट्रगलिंग टाइम चल रहा है फिक्स्ड कॉस्ट को कवर करने में। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अभी एटलीस्ट लेट फ़ी का प्रेशर तो असेसीज पे मत डालें, बिल्कुल वेवर ऑफ अलाउ कर दे, वेवर ऑफ हो जाए लेट फ़ी का GST रिटर्न्स का। ओके, तो ये इन्होंने रिक्वेस्ट लगाई है, रिप्रेजेंटेशन लगाई है और ये बोलते हुए इन्होंने कहा है कि हमारी प्लीज़ कंसिडर की जाए हमारी रिप्रेजेंटेशन को और प्लीज़ इसको एज अ नोटिफिकेशन आप रिलीज़ करो ताकि जो असेसीज है ऑलरेडी इतने प्रेशर में है जो नहीं फाइल कर पाए फॉर सम रीजंस, कंसिडरिंग की फुल कैपेसिटी में काम नहीं हो रहा है, कंसिडरिंग की लॉकडाउन है, कर्फ्यू है, इन सब के तहत ऑलरेडी बहुत सारे प्रॉब्लम्स असेसी फेस कर रहा है, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स फेस कर रहे हैं, आईसीएआई फेस कर रहा है। तो इन सबको प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि आप ये रिप्रेजेंटेशन कंसिडर करें और एक्सटेंशन दी जाए हमें लेट फी वेवर ऑफ की फर्दर मंथ्स के लिए भी। तो ये रिप्रेजेंटेशन है जो कि Karnataka state chartered accountants association ने लगाई है। इसी तरह बहुत सारी और भी रिप्रेजेंटेशन कॉन्टिन्यूसली लगती जा रही है, रिक्वेस्ट लगती जा रही है, स्ट्रॉन्ग किया जा रहा है केस को रिप्रेजेंटेशन लगा लगा के। इसी पे हम आपको बार बार रेगुलर अपडेट भी दे रहे हैं एज एंड when हमारे पास कोई अपडेट आता है रिप्रेजेंटेशन को लेके या फिर कोई भी जो जस्टिफिकेशन आती है या फिर कोई भी ऑर्डर आता है गवर्नमेंट का, हम आपको इमीडिएटली इन्फॉर्म करते हैं उसके बारे में। इसके लिए आपको हमारे साथ जुड़े रहना पड़ेगा, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना पड़ेगा सो दैट आप कोई भी नोटिफिकेशन बिल्कुल मिस ना कर पाए। तो आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिए और हम आपको लेट फी वेवर ऑफ का, ड्यू डेट एक्सटेंशन का, सबका अपडेट टाइमली देते रहेंगे। आई होप आपको मेरा वीडियो रेलेवेंट लगा होगा। अगर आपको रेलेवेंट लगा तो आप सबके साथ शेयर जरूर कीजिए। Thanks for watching my video. Thank you.